Hello everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। स्पेलिंग टेस्ट का पार्ट नंबर टू, ओके। इसमें हम बी लेटर से रिलेटेड जो वर्ड्स हैं ना हमारे, उनकी बात करते हैं। बस ट्वेल्व वर्ड्स हैं, काफ़ी छोटा जो है वीडियो रहने वाला है। एक वीडियो में एक ही लेटर से रिलेटेड जो है वर्ड्स की बात करेंगे हम, चाहे कम हो चाहे ज़्यादा हो। तो बात करते हैं बारबेरियन की। देखिए, बार्बर सुना होगा आपने, वो जो है जो हमारे बाल काटता है, नाई जिसको बोलते हैं उसको बार्बर बोलते हैं, ठीक है। लेकिन बारबेरियन एक इसका इससे कोई लेना देना नहीं होता यहाँ पे। आ, बात क्या है कि बारबेरियन का मतलब होता है कि जंगली टाइप का इंसान जो आ, मतलब बहुत ज़्यादा निर्दयी है, ठीक है, जिसके अंदर दया की भावना नहीं है, असभ्य व्यक्ति है बिल्कुल, और जिसको खाने का पता नहीं, रहने का पता नहीं, बोलने का पता नहीं, असभ्य व्यक्ति को बिल्कुल गंवार भी इसको बोल देते हैं, गंवार भी बोल देते हैं इसको, ओके। तो नाउन वर्ड होता है ये, किसी पर्सन को बोलते हैं बारबेरियन। उसके बाद है बैरोमीटर। ये नाउन वर्ड होता है बैरोमीटर, और इससे है ना हम प्रेशर मापते हैं, ओके, प्रेशर मापते हैं, एयर प्रेशर मापते हैं इससे। उसके बाद है बटालियन। बटालियन होती है पलटन, सेना की टुकड़ी, कुछ लोगों का हिस्सा, आ, उसको जो है बटालियन हम बोलते हैं। और नाउन वर्ड होगा, जाहिर सी बात है। और बटालियन में हम कहाँ पे जो है मिस्टेक देखते हैं, ज़्यादातर दो मिस्टेक्स देखते हैं। एक तो डबल टी का मिस्टेक देखते हैं और एक यहाँ पे ओ की जगह पे ए दे देता है कई बार वो, जैसे यहाँ पे दिया हुआ, ओके। तो ये जो है यहाँ पे गलती दी जा सकती है। उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट वर्ड की, जो कि है ब्यूटिशियन। बड़ा अच्छा वर्ड है ये, ब्यूटी से बना है, ठीक है, ब्यूटी से बना है, जिसका मतलब ये भी नाउन वर्ड होता है, इसका मतलब सुंदरता होता है, बट इसको हम इजीली कैच कर पाते हैं कि इसका मतलब ये होगा, बट या इसको भी कर लेते हैं, लेकिन कई बार है ना कंफ्यूजन हो ही जाता है, ओके। ब्यूटिशियन ऐसे वो मेंबर पर्सन को बोलते हैं जो किसी ब्यूटी ब्यूटी पार्लर इस तरीके की चीज़ें जो सजा सवार करता है लोगों की, इन सब चीज़ों को जो चलाता है, जो संचालक होता है उसका, ओके, उसको ब्यूटिशियन बोलते हैं। नेक्स्ट है बिब्लियोग्राफी। देखो यहाँ पे दो वर्ड्स हैं। बिब्लियो जो होता है ये होता है पुस्तक से रिलेटेड, ठीक है, पुस्तक प्रेमी बिब्लियोफाइल होता है। पीएच, देखो सबसे पहले फाइल को भूल भूल जाइए, बिब्लियो जो है ना वो रिलेटेड टू बुक्स होता है। यहाँ पे इस बात पे फोकस करें आप कि बिब्लियो किसको बोलते हैं, पुस्तक को बोलते हैं बिब्लियो, ओके। कहीं ना कहीं किताब से रिलेशन होगा बिब्लियो जहाँ पे देखने को मिलेगा आपको। तो यहाँ पे बिब्लियोग्राफी, जब हम बात करते हैं ग्राफी की, ग्राफी का मतलब ग्रंथ या किसी भी सूची से होता है, कोई भी सूची या ग्रंथ से होता है ग्राफी का मतलब। ओके ओके, इतना समझ में आया। अब हमने क्या कर दिया, बिब्लियोग्राफी लिख दिया। ये नाउन वर्ड होगा, बताने की भी जरूरत नहीं होनी चाहिए मुझे। यहाँ पे किसी भी ग्रंथ के बारे में पूरी डिटेल दी गई हो, किसी की सूची बताई गई हो, किसी ग्रंथ की, किसी पुस्तक की, उसको हम बिब्लियोग्राफी बोलते हैं। ओके, और बिब्लियोग्राफ नहीं बोलते उसको, बिब्लियोग्राफी बोलते हैं, ये बात ध्यान रखना है। उसके बाद है, अ, बायोनियल, जहाँ पे आपको बी आई लिखा मिलेगा उसको बाय बोलते हैं, और it means two, T W O two, number में दो बाय होता है। ओके, ये एडजेक्टिव के रूप में यूज़ किया जाता है, और यहाँ पे सिंगल एन दे के है ना एरर दे दिया जाता है स्पेलिंग में, और ये पूछ लिया जाता है हमसे, एडवर्ब के लिए यूज़ करते हैं। बायनियल का मतलब होता है द्विवार्षिक, यानी कि दो, अ, जो साल होते हैं, दो वर्ष होते हैं, उनके लिए हम, अ, बायनियल यूज़ करते हैं वर्ड। नेक्स्ट है बायलिंगुअल। आप इसको लैंग्वेज से रिलेट करेंगे, L A N G U A ji E, language. Okay, language से रिलेटेड, अ, रहेगा ये हमारा। और बायलिंगुअल क्या होता है, जिसको दो भाषाओं का, जिसको दो लैंग्वेजेस का ज्ञान हो, नॉलेज हो। नेक्स्ट है हमारा ब्रेथरन। देखो, एक तो होता है ब्रदर, ब्रदर होता है माँ जन्मा भाई, बाकी होते हैं ब्रेथरन, लेकिन हम सभी को ब्रदर कहते हैं, है ना। जनरल लैंग्वेज में हम सभी को ब्रदर कहते हैं, बट ब्रदर हमारा माँ, एक ही माँ से जन्मा हुआ भाई होता है। अ, ब्रेथरन होते हैं बाकी सभी, है ना। यहाँ पे ये भाई लोग लिखा है ना, ये इसीलिए लिखा हुआ है इसने, और नाउन वर्ड होता है। ब्यूरोक्रेसी आप जानते होंगे, ब्यूरोक्रेसी नौकरशाही, ए टाइप ऑफ गवर्नमेंट, और ये गवर्नमेंट के टाइप्स होते हैं ना, ये कई बार रीजनिंग में भी पूछ लेता है वो, है ना, इस तरीके के। ये तो एक ही जगह पे लिख ले आप, ब्लैक बुक आती है उसको, अ, रिव्यू भी डाला हुआ है हमने उसका, उसमें से करवा देंगे आपको ये, ठीक है। लॉजी, ग्राफी, है ना, ये सब चीज़ें आपको करवा देंगे उसमें, फाइल जो, जो भी दिए हुए होंगे वो सभी करवा दिए जाएंगे आपको। उसके बाद है बैलून। बैलून आप जानते होंगे, ये स्पेलिंग बहुत कम पूछा जाएगा, पहले तो पूछ लेते थे बट अभी इतना ज़्यादा नहीं पूछते हैं। फिर आता है बिब्लियोफाइल। मैंने कहा था बिब्ली, बिब्लियो मीन्स बुक या रिलेटेड टू बुक्स, या बुक ग्रंथ हो सकता है, कोई पर्टिकुलर पुस्तक हो सकती है, बुक हो सकती है, आ, कुछ भी हो सकता है, बट रिलेटेड टू बुक्स होता है। फाइल वर्ड आता है P H I L E, phile, इसका मतलब होता है प्रेमी या फिर शौकीन।
ओके, तो बिब्लियोफाइल मतलब क्या होता है? पुस्तक प्रेमी। आपने एक वर्ड सुना होगा किताबी कीड़ा, तो बिब्लियोफाइल होता है वो किताबी कीड़ा। नेक्स्ट है बफेलो। बफेलो बिल्कुल भी नहीं पूछेगा आज के टाइम पे, ना एसएससी इसको पूछेगा, ना बैंक इसको, बैंकिंग एग्जाम्स में पूछा जाएगा, किसी नॉर्मल आपके स्टेट के एग्जाम में भी नहीं पूछा जाएगा। स्पेलिंग तो वैसे स्टेट्स के एग्जाम्स में मैंने तो देखा नहीं, बहुत कम पूछते हैं, दो ही जगह पे ज़्यादातर मैंने देखा है। हाँ, टीचर्स के एग्ज़ाम में भी मैंने स्पेलिंग्स को देखा है। मैंने दिल्ली टीचर के लिए दिया था, डीएसएसबी एग्ज़ाम दिया था, उसमें मैंने दो एग्ज़ाम दिए थे, उसमें देखा था मैंने कि स्पेलिंग पूछी जा रही थी उसमें। ओके, तो ये था आज का वीडियो। बाकी नेक्स्ट जो वीडियो होगा उसमें हम सी लेटर से रिलेटेड जो हमारे स्पेलिंग टेस्ट होंगे या स्पेलिंग्स के वीडियोस होंगे, वर्ड्स होंगे एक्चुअली, वीडियोस नहीं, उनको हम करने वाले हैं। तो thanks for watching, thank you so much. और सब्सक्राइब कर सकते हैं चैनल को, अच्छा लगा है तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को, देख देखा है अगर आपने यहाँ तक। फेसबुक पे सेम वीडियो जाता है, फेसबुक पेज पे, आप फेसबुक पेज पे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं, आप पर्सनली मुझे फॉलो कर सकते हैं rajbirsingh के नाम से। ओके, वहाँ पे भी मैं फेसबुक पे कुछ करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो है ना, तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं। Thanks for watching again, thank you so much.